हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? Hope everything is fine. Welcome to dronetech doctor once again. तो इस चैनल पर आते हैं हम ड्रोन से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन और टेक जो मैं यूज़ करता हूं। तो आज एक बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम जो एंड्रॉयड फ़ोन्स में, तो फ्रेंड्स मैं एग्जांपल लेता हूं एम थर्टी एस का। ये एक एंड्रॉयड फ़ोन है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये सिर्फ Android phone M thirty S पे एप्लीकेबल है, जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन्स हैं उस पर एप्लीकेबल है। जब भी मैं एम थर्टी एस की बात करता हूँ, कोई प्रॉब्लम बताता हूँ, तो आपके पास ओप्पो का फ़ोन है, वीवो का फ़ोन है, तो उस पर भी वो एप्लीकेबल है। तो आज जैसे आपने टाइटल पढ़ लिया है, fast charging, fast charging का बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहा है मेरे को कि हमारी अब अपडेट के बाद fast charging नहीं कर रहा है फ़ोन। जैसे हमने अपडेट किया या किसी का फ़ोन पुराना हो गया पाँच सात आठ महीने, तो charging नहीं कर रहा है फ़ोन, fast charging नहीं कर रहा है। Charging हो रही है बट फास्ट नहीं हो रही है। कई कह रहे हैं एंड्रॉयड टेन की अपडेट के बाद ये प्रॉब्लम आ गई है। तो इसी से रिलेशन में बताऊंगा ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और इसके कुछ सॉल्यूशंस जो मैं बताऊंगा उससे अस्सी टू नाइन्टी परसेंट तक आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए। फिर भी अगर नहीं होती है तो डेफिनेटली कुछ और प्रॉब्लम है। तो स्टार्ट करेंगे आज का वीडियो, और अगर आप नए हैं चैनल पे प्लीज़ लाइक कर लें, शेयर कर लें, सब्सक्राइब कर लें, एंड आप भी बताएं कि आपके एम थर्टी एस में या कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन में ये fast charging की प्रॉब्लम आपने फेस की है। तो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो वीडियो स्टार्ट करने में से पहले आपको बताएं कि fast charging क्वालकॉम वाले लेकर आए अराउंड दो हज़ार तेरह में। ये बेसिकली कॉन्सेप्ट आया fast charging का फ़ोन्स के अंदर, मोबाइल फ़ोन्स के अंदर। उससे पहले क्या था कि ज़्यादा करंट अगर हम अडेप्टर में दे देते हैं तो वो फ़ोन के जो पार्ट्स हैं उसको ख़राब कर सकता है। तो कॉन्सेप्ट ये लाया गया कि वोल्टेज बढ़ाई जाए और ऐसा सर्किट बनाया जाए जो कि फुल प्रूफ हो। तो उससे क्या होगा, वोल्टेज बढ़ाने से आपकी charging जो है फास्ट हो जाएगी। तो ये कॉन्सेप्ट लाते हुए आप देखने भी आप जितने भी फास्टेस्ट चार्जर्स हैं उनमें वोल्टेज अगर आप देखेंगे उसमें वोल्ट्स काफ़ी ज़्यादा हाई होते हैं, थर्टी वोल्ट्स। तो इस तरह से बढ़ा देने से charging फास्ट होती है। अब हो क्या रहा है कि काफ़ी मेरे दोस्त, और ये कॉमन है, हो सकता है किसी के साथ भी, कि आपका कुछ दिनों के बाद फ़ोन फास्ट चार्ज करना बंद कर दे। तो किस कारणों से ये होता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहला कारण तो ये है कि जब भी हमारे फ़ोन में अपडेट्स आती हैं, हर एक फ़ोन में आती हैं, सॉफ्टवेयर का थोड़ा अपग्रेडेशन होता है तब ये चीज़ें होती हैं। तो होता क्या है, कई बार अपग्रेड करने से जो fast charging वाली सेटिंग है कई बार अपने आप ऑफ हो जाती है। तो एक डेडिकेटेड सेटिंग होती है एंड्रॉयड फ़ोन्स में कि आपने fast charging आपको चाहिए, येस और नो।
तो अपडेट करने के बाद कई बार वो अपने आप स्विच ऑफ हो जाती है और आप सोचते हैं कि हमारा फास्ट चार्जर ख़राब हो गया। तो प्लीज़ सबसे पहले तो ये जाकर देख लें अपनी सेटिंग्स में, बैटरी में जाएं, charging में जाएं, जहां पर आपको वो मेनू है कि आपकी fast charging वाला जो ऑप्शन है वो ऑफ तो नहीं हो गया। तो ये बहुत सिंपल चीज़ है, चेक कर लेनी चाहिए और कुछ सोने सोचने सोचे बिना सबसे पहले इस स्टेप को करना है। अगर वो ऑन है फिर भी आपकी charging नहीं हो रही, तब आपने क्या करना है, तब आपका अस्सी टू नाइन्टी परसेंट मैं आपको बता रहा हूँ प्रॉब्लम हो सकती है वायर में। जी हाँ, जो भी आपकी केबल है अडेप्टर के साथ लगी हुई, वो उसकी लाइफ ज़्यादा नहीं होती है टेक्निकली देखा जाए तो। वैसे कई लोगों का दो दो साल भी चल जाती है, चलने को तीन तीन साल भी चलती है और चलने को दो महीने में भी ख़राब हो जाती है। तो मैं अपने हिसाब से, अपने एक्सपीरियंस से आपको बताने वाला हूँ कि आप इस charging वायर, जैसे नया अडेप्टर आपने लिया, नया वायर उसमें निकला, उसकी लाइफ मैं मानता हूँ तीन चार महीने एवरेज है अगर आप बड़ा एग्रेसिवली यूज़ करते हैं। लेकिन ये नहीं है कि उसके बाद ख़राब होनी ही होनी है, बट मैं एक एवरेज आपको बता रहा हूँ, चार से पाँच महीने उसकी एवरेज होती है। उसके बाद आप ज़रा चेक करना है उसको। तो आपको क्या करना है, अपनी वायर चेक करनी है। उसमें क्या होता है, जो जहाँ से वो आप चार्जर के पोर्ट में डालते हैं ना, वहाँ पर उसके जो कॉन्टैक्ट पॉइंट्स हैं, जो पिन्स होते हैं, वो कई बार जल्दी घिस जाते हैं। तो वो घिसने से क्या होता है, लूजन लूज हो जाता है वो कनेक्शन charging वाला। तो उससे होता क्या है, charging तो होती है, फ़ोन चार्ज करता है, लेकिन वो लूज होने की वजह से fast charging नहीं कर पाता क्योंकि वो कॉन्टैक्ट टाइट नहीं है। तो आपने क्या चेक करना है कि जब आप उसको मोबाइल में लगाते हैं तो वो जो कनेक्शन है सॉलिड है या नहीं, थोड़ा टिक क्लिक की आवाज़ आती है नहीं, या आराम से घुस रहा है उसमें चार्जर। अगर स्मूथली जा रहा है इसका मतलब वो जो एकदम ग्रिप थी वो उसकी लूज हो गई है और उसके पिन घिस गए हैं। ये दूसरा कारण है आपके फ़ोन में fast charging ना होना। इस केस में आपके फ़ोन में charging होगी लेकिन फास्ट नहीं हो पाएगी क्योंकि वो जो कनेक्शन है वो टाइट नहीं है। तो सिंपल सोल्यूशन है, कुछ नहीं करना, आपको charging वायर लेके आनी है। जैसे ही नहीं लाएंगे आपका फ़ोन फास्ट चार्ज होने लग जाएगा। तीसरा कारण तीसरा कारण है आपके अडेप्टर के अंदर। अब इस वाले कारण के चांसेस कम हैं, लेकिन अगर आपकी वायर में कोई प्रॉब्लम नहीं है फिर भी ऐसा हो रहा है तो ये फास्ट चार्जर का जो अडेप्टर है उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। वो कैसे पता लगेगा? वो स्वैप करके ही पता लगेगा। आपने क्या करना है, किसी और अडेप्टर को लाकर देखें, किसी और के पास उसी वोल्टेज का है उसमें लगा के देखें अपनी वायर। अगर फास्ट चार्ज हो रहा है इसका मतलब आपका अडेप्टर में प्रॉब्लम है, तो सिंपली अडेप्टर चेंज कर दें।
ये तीन मेन मेन कारण हैं जो मैं आपको हार्डवेयर के बताए हैं। और कई बार एक चौथा कारण, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ अपने वीडियोस में, जो charging पोर्ट होता है नीचे से इसमें मिट्टी वगैरह या कुछ डस्ट पार्टिकल्स घुस जाते हैं। तो ये भी आप इसको भी कुछ और सोचने से पहले इसको भी साफ़ करके देखें। इसमें हल्का सा जैसे ईयर बड होती है या छोटी सी सुई लेके उसको हल्का हल्का इसमें से रब रब करिए, तो ध्यान से करें कि आप पोर्ट ख़राब मत करें, हल्का हल्का उल्टी साइड से लें तो वो डस्ट डस्ट पार्टिकल्स निकल जाएंगे। इससे भी fast charging में प्रॉब्लम आता है, तो ये भी एक कारण है। तो ये सब कुछ चेक करने के बावजूद भी अगर आपकी fast charging नहीं हो रही है तब उसमें प्रॉब्लम है आपके सॉफ्टवेयर की वजह से। आपने कुछ ऐसी ऐप डाउनलोड कर ली है जो कि charging में बग्स क्रिएट कर रही है, मतलब आपकी charging की प्रोसेस को ख़राब कर रही है। तो उस केस में आपने क्या करना है, उस केस में बिल्कुल आपने घबराना नहीं है। हर एक एंड्रॉयड फ़ोन में सेफ मोड आजकल आ रहा है। पावर जब आप ऑफ करते हैं तो पावर ऑफ वाले बटन को दबा के रखें। ये मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था सेफ मोड कैसे ऑन करना है। अगर आपको नहीं पता लग रहा है तो प्लीज़ कमेंट्स में लिखेंगे, बहुत ज़्यादा कमेंट्स आएंगे तो मैं एक डेडिकेटेड बना दूंगा वीडियो कि कैसे सेफ मोड में ऑन करते हैं। तो अगर आपको आता है तो जाके मैं आपको बता दिया, पावर को दबा के रखेंगे तो वो आएगा सेफ मोड में जाना है या नहीं, तब आप यस करें तो वो जब रीस्टार्ट होगा फ़ोन तो सेफ मोड में होगा। अब सेफ मोड में क्या होता है, सेफ मोड में फ़ोन स्टार्ट होता है, लेकिन जो जितने भी आपने ऐप्स फालतू की डाउनलोड कर रखी हैं या कोई नई ऐप डाउनलोड कर रखी है वो स्टार्ट नहीं होगी। सिर्फ जो ज़रूरी ऐप्स हैं जैसे फ़ोन को सुनना, कॉलिंग और फ़ोन को स्टार्ट करने के लिए, ये सब ऐप्स मतलब जो डिफ़ॉल्ट ऐप्स हैं वही चलती हैं। मतलब एक बात कहूँ तो सिर्फ वो ऐसा लगेगा कि आपके फ़ोन में कोई फालतू की ऐप नहीं है, नया फ़ोन है। जब आप सेफ मोड में ऑन करेंगे तो आपको ऐसा उस कंडीशन में वो आ जाएगा। फिर सेफ मोड में आप उसको चार्ज करें, तब अगर आपकी fast charging सेफ मोड में हो रही है तो उसका मतलब ये है कि आपने जो पिछले दिनों में कुछ ऐप्स डाउनलोड करी हैं वो गड़बड़ कर रही हैं। अब वो आपको याद करना पड़ेगा कि मैंने कौन सी ऐप करी है जिसके बाद ये fast charging की प्रॉब्लम शुरू हुई है, तो वो ऐप आपने जाके डिलीट मार देनी है और कभी भी उस ऐप को दोबारा नहीं डालना। तो ये आपको सेफ मोड से पता लगेगा। तो यही सब कारण है। अगर कंपनी की तरफ से कोई प्रॉब्लम आती है तो कंपनी डेफिनेटली कोई अपडेट देती है नेक्स्ट अपडेट में, ताकि वो जो charging वाला बग है वो निकल जाए। हर एक कंपनी करती है, हर एक कंपनी को अपने कस्टमर्स प्यारे हैं। और samsung का हमारे पास है, मैं samsung को तो जानता ही हूँ। samsung और एप्पल ऐसी कंपनीज हैं जो अच्छी कंपनीज हैं, वो डेफिनेटली कुछ ना कुछ अपडेट के अगर ऐसे कंपनी की तरफ से कोई प्रॉब्लम आता है तो वो अपने आप सॉल्व करते हैं। अगर कंपनी की तरफ से प्रॉब्लम नहीं है, आपने कुछ से गलत मलत ऐप डाउनलोड कर ली जिसकी वजह से प्रॉब्लम आ रही है, तो उसका सोल्यूशन मैंने आपको बता दिया है। सेफ मोड में जाएँ, फिर charging करें, वो आपकी डेफिनेटली fast charging होगी अगर उसकी वजह से प्रॉब्लम है। तो यही है चार पांच चीज़ें, अगर आप ये कर लेंगे तो डेफिनेटली आपकी fast charging शुरू हो जाएगी। और जहाँ तक एंड्रॉयड अपडेट के कारण आपका फ़ोन में fast charging ख़त्म हो गई है या ये ऐसा कुछ नहीं है, ये सब अफवाहें हैं। मैंने आपको क्लियर कर दिया, काफ़ी सर्च के बाद आपको ये सात आठ पॉइंट्स बताए हैं। तो प्लीज़ जाकर ये करें और बताएं कमेंट्स में कोई और आपकी प्रॉब्लम जिस पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको आ रही है, तो हम उस पर डेफिनेटली वीडियो बनाएंगे। और पिछले वीडियो में काफ़ी लोगों ने पॉजिटिव बातें भी बताई हैं, तो जो नेगेटिव जिनको आ रहे हैं तो प्लीज़ आप कमेंट्स पढ़ें हमारे वीडियोस पे। ऐसा नहीं है कि सबको प्रॉब्लम आ रही है, काफ़ी ज़्यादा लोग तादाद में खुश भी हैं एम थर्टी एस में, इंक्लूडिंग मी। तो ऐसा नहीं है कि ये बेकार फ़ोन है, it's a very good phone. ऐसा स्पेक्स वाला फ़ोन अभी तक मैं कहूँगा नहीं आया। और जहाँ तक नए फ़ोन के अनबॉक्सिंग और ये चीज़ों की बात है तो वो तो सब करते हैं। मेरा चैनल डिफरेंट क्यों है, उस पर मैं आपको टिप्स बता रहा हूँ, प्रॉब्लम्स को सोल्यूशन बता रहा हूँ। ये फ़ोन है, ये चैनल नहीं है कि डेफिनेटली कोई नया फ़ोन आएगा जो मुझे अच्छा लगेगा और मुझे तो मैं डेफिनेटली इसमें अनबॉक्स करूँगा। और मेरे पास कंपनी की तरफ से फ़ोन नहीं आते हैं जो टेक्निकल गुरुजी के पास आते हैं, तो इसलिए इतने फ्रिक्वेंटली अनबॉक्सिंग नहीं हो पाती। फिर भी मैं गैजेट्स को ख़रीदना मुझे पसंद है, मैं ख़रीदता रहता हूँ। और एक आपके लिए एक अनबॉक्सिंग आने वाली है बोस का, आ, मैंने एक स्पीकर ऑर्डर किया है, तो आपको स्टोरेज में भी बताऊंगा जब वो आएगा, उसके ऊपर डेडिकेटेड वीडियो बनाएगा। बोस का साउंड टच थर्टी का पूरा रिव्यू आएगा। मेरे पास पहले भी एक बोस की साउंड बार है, उसका मैंने पूरा रिव्यू किया था, काफ़ी लोगों के क्वेश्चंस आते हैं उस पर। तो अब ये कंपैरिजन उससे होगा, ये उससे थोड़ा हायर एंड का ऑडियो सिस्टम है फ्रॉम the Bose. काफ़ी लोग लेना चाहते हैं तो तो वो चाहते हैं कि पहले अच्छे से कोई रिव्यू कर दें, तो वो मैं अब करने वाला हूँ। जल्द ही नेक्स्ट वीक हमारे पास वो पहुँच जाएगा, तो आपको फुल वीडियो सारे एस्पेक्ट्स उसके देखने को मिलेंगे। तो अगर आपने अच्छा लगा आपको वीडियो तो लाइक कर दें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि इस चैनल पे इस तरह की वीडियो आते रहते हैं। और जहाँ तक ड्रोन्स की बात है, अब मैं ड्रोन्स में एफ पी वी ड्रोन्स एक ऐसी कैटेगरी है जिसके बारे में अब मैं इसमें एक्सप्लोर करने वाला हूँ और आपको बताने वाला हूँ जनता को कि आप उसकी मदद से खुद ड्रोन बना सकते हैं यहाँ पर, एंड वो काफ़ी कुछ कर सकता है जो डी जे के ड्रोन्स नहीं कर सकते। तो इस पे आगे चलेंगे। Thank you very much for being here. धन्यवाद।